इस चार्ट में comparison दी गई है stock versus nifty की 1st January 2020 से आज तक, इसमें हम prices का sudden fall और recovery दोने एक साथ देख सकते हैं। January से March 2020, nifty में 38% का correction और ये stock का थोड़ा सा कम correction, January 2020 से current date तक 15% का लाभ हुआ है ये stock price में। इस stock का प्रदर्शन nifty 50 index की तुल्ला में अच्छा नहीं रहा। Stock का current performance हमने देखा, अब long term performance देखते हैं। 1-1 2014 को share price थी और index था। 6 साल बाद share price थी और index था। Lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था। और current price है। और index है। अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए। लंबी यवदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए। 2-जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए। निफ्टी के मुकाबले। 3-जैसे ही market recover होती है अमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले। 4-अमारा share अपने sector का top share होना चाहिए। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share nifty से better है या नहीं। यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे। अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है। 1-1-2014 को एक लाग रुपए इस share में invest किये। 6 साल बात 1-01-2020 को इस share में invest किये हुए एक लाग रुपए हो गए। March में इस investment की value हो गई। और current share investment की value है। 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपए निफ्टी-50 shares में invest किये। 6 साल बात 1-1-2020 के दिन निफ्टी-50 में invest किये हुए एक लाग रुपए हो गए। March 2020 में इस investment की value हो गई। और current nifty-50 investment की value है। शेर में अप्रिसियेशन ज्यादा हुआ है इसलिए फर्स्ट पॉइंट शेर ने जीत लिया है सेकंड पॉइंट शेर ने जीता थर्ड पॉइंट निफ्टी ने जीता ओवराल शेर जीता यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें यह भी सोचना चाहिए कि यह शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेल्यू कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया यह शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया स्टोक मार्केट में अगर रिटन ज्यादा है तो रिस्क भी ज्यादा है यह आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं बैंक FD तोड़कर शेर खरीद लूँ तो उसके लिए यह है अगला चार्ट जो 1-1-2020 से 31-2020 का है यह comparison है 1-1-2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा यह comparison है 1-2-2020 से आज तक की यह पर निफ्टी मजबूत रहा थैंक्यू